नमस्कार आप देख रहे हैं एशिया न्यूस इंडिया मैं हुकी इति सिंग और आज देश में कॉंग्रिस पार्टी को जन्मे हुए यानि कि उसके इस्थापना को 147 वर्ष पूरे हो गए हैं कॉंग्रिस पार्टी के 147 इस्थापना दिवस पर आज रांची इस्थित कॉंग्रिस भवन में वहां के अध्यक्ष राजेस ठाकूर ने जंडो तोलन किया और साथी साथ लोगों को संबोधित करते हुए बताया कि इन 147 वे इस्थापना दिवस पर किस प्रकार से जारखन म लगतार कॉंग्रिस की सरकार कॉंग्रिस पार्टी काम को करते आ रही है और यहां मतलब जारखन के साथ साथ देश के विभन छेत्रों में कॉंग्रिस पार्टी किस तरह से लोगों के हित के लिए काम करती है चलिए देखते हैं क्या कहना है कॉंग्रिस के अध्धक्ष करके और आज तक लोगों के सदभाव के लिए लोग कैसे जीवन जीए उन सब के लिए लोगों के कल्यानार्थ लागातार हम सब काम करते रहे हैं और हमने इस दौर में देखा है कि हमने लागातार देश को देश की जनता की वज़े से 6-6 प्रधानमंत्री देने का काम किया और उन छेव प्रधान-मंत्री पारे में जब आप बात करेंगे जवाह ऱलान रहरू जी हो लाल भादुर सास्तरी जी हो राजीव गांधी जी हो प्रवी नर्सी महराओ जी हो मनमोहन सिंग जी हो सब ने कुछ न कुछ देश को देने का काम किया था और उसी बदलत आज हम ये कह सकते हैं हमने लोक तंटर जम्हूरियत को इतना मजबूत किया कि आज सभी लोगों को लोक तंटर में सत्ता पाने का अधिकार है और हम लोग उसी चीज को बनाए रखने के लिए लागातार संगर्स रखते हैं आप जब भी किसी गाउं में जाएंगे तो आप देखेंगे आप पूछेंगे कि आजादी की लडाई में जो इन्होंने हिस्सा लिया था वो किस पार्टी से संबद रखते थे तो निश्चित रूप से लोग कहेंगे कॉंग्रेस पार्टी से संबद रखते थे यही हमारा गौर्व में इतिहास है उसी को हम आज के दिन याद करते हैं और संकल्प लेते हैं कि जब तक हम लोगों को चैन और सुकून नहीं मिल जाए जो लोगों के जीवन का एक जो अस्तर नहीं उचा उड़ा तब तक लागातार संदर्श करते रहेंगे और कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा को जन जन तक पहुचाते रहें